Hey guys, what's up? Welcome to ConQueR APSC ADRE channel. This is fifth lecture of medieval history of India. आज की लेक्चर में हम पढ़ेंगे BAHMANI KINGDOM को। देखिए पीपल, जब नॉर्थ इंडिया में दिल्ली सल्तनत फ्लरिश कर रही थी, सिमिलर और सेम टाइम में साउथ इंडिया में दो डायनेस्टी फ्लरिश, फ्लरिश कर रही थी। एक है विजयनगर एम्पायर और एक है BAHMANI KINGDOM। तो विजयनगर एम्पायर को हमने लास्ट लेक्चर में डिटेल डिस्कशन कर चुके हैं, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा रिकॉल कर, करके बताता हूँ, ठीक है। विजयनगर एम्पायर का फाउंडर कौन थे? हरिहर और बुक्का फाउंडर थे विजयनगर एम्पायर का, ठीक है पीपल। और विजयनगर एम्पायर जो किसका फ्यूडिटरी थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है। काकातियस का फ्यूडिटरीज थे विजयनगर एम्पायर का एम्पायर, ठीक है, काकातियस का फ्यूडिटरीज थे। अब देखिए BAHMANI KINGDOM सबसे पहले किन का फ्यूडिटरीज थे, ठीक है। ये देखिए, जब हम दिल्ली सल्तनत में एक किंग रूल कर रहे थे, उनका नाम क्या है? मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। तो मोहम्मद बिन तुगलक को क्या कहा जाता है? वाइजेस्ट फुल कहा जाता है। क्योंकि वाइजेस्ट फुल क्यों कहा जाता है? क्योंकि उनका कुछ डिसीजन ऐसी थी, ठीक है, उस टाइम के अकॉर्डिंग नहीं थी, ठीक है, जो फ्यूचर बहुत ज़्यादा फ्यूचर ओरिएंटेड थी वो डिसीज़न, ठीक है, बहुत ज़्यादा आगे की डिसीज़न थी वो, उस टाइम में वो डिसीज़न फेल हो गया, ठीक है, इसीलिए उनको वाइज भी कहा जाता है, लेकिन उनको फुल कहा जाता है, ठीक है। और उस ये जैसे टोकन करेंसी लेके आए, ठीक है, दिल्ली से दौलताबाद अपने कैपिटल को शिफ्ट कर दिए, तो इस, इन, इन पॉलिसियों को वजह से इनको क्या कहा जाता है? वाइजेस्ट फुल कहा जाता है। और ये जब दिल्ली सल्तनत में रूल कर रहे थे तो सेंटर में जो दिल्ली सल्तनत है ये थोड़ा वीक पड़ गया, ठीक है। और ये बहमनी जो किंगडम है, BAHMANI KINGDOM as a feudatory होके रूल कर रही थी दिल्ली सल्तनत का, मतलब दिल्ली सल्तनत के अंडर रूल कर रही थी, ठीक है। तो तब दिल्ली सल्तनत में जो किंग थे वो थोड़ा वीक पड़ गए, ठीक है, BAHMANI KINGDOM थोड़ा पावरफुल हो गए, तो ख़ुद को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। तो अब देखेंगे यहाँ पे BAHMANI KINGDOM के पूरा डिटेल, ठीक है। सबसे पहले देखिए BAHMANI KINGDOM का फाउंडर कौन थे, ठीक है, अलाउद्दीन हसन महमूद शाह। अलाउद्दीन हसन महमूद शाह फाउंडर थे, ठीक है, BAHMANI KINGDOM का। और ये फर्स्ट किंग भी थे BAHMANI KINGDOM का। ये इसने कब से कब तक रूल करी? 1347 टू 1358 एडी तक रूल करे अलाउद्दीन हसन महमूद शाह ने, ठीक है। और अलाउद्दीन हसन महमूद शाह को क्या कहा जाता है? देखिए, नोन एज हसन गंगू, हसन गंगू कहा जाता था अलाउद्दीन हसन बहमन शाह को, ठीक है। और इनका ओरिजिनल ने, नेम क्या था?
जाफ़र खान था, इनका ओरिजिनल जो नेम थी जाफ़र खान थी, ठीक है। और इनने फाउंडेड करी BAHMANI KINGDOM को, ठीक है। और कैपिटल कहाँ थी? गुलबर्ग में कैपिटल थी, ठीक है, BAHMANI KINGDOM का। फिर ये फर्स्ट कैपिटल है, आपको पूछ सकता है BAHMANI KINGDOM का फर्स्ट कैपिटल का नाम क्या है, तो आपको बताना पड़ेगा गुलबर्ग। अलाउद्दीन हसन बहमनी शाह ने देखिए डिफीटेड करे किसको? काकतीयस को, ठीक है। वारंगल का जो काकतीयस थे, वारंगल का जो काकतीयस थे, इनको डिफीट किसने करे? अलाउद्दीन हुसैन बहमन शाह ने, ठीक है पीपल। चलिए चलते आगे। उसके बाद देखिए सेकंड किंग कौन आया? ताजुद्दीन फिरोज शाह। सेकंड किंगडम कौन थे? BAHMANI KINGDOM का Tajuddin Firoz Shah second kingdom, second king थे, ठीक है। इसने कब से कब तक रूल करी? 1397 टू 1422 एडी तक रूल करे इसने, ठीक है। इसने देखिए डिफीट करे किसको? देबाराया वन को डिफीट करे, ठीक है। किसने? ताजुद्दीन फिरोज शाह ने डिफीट करे किस, किसको? देबाराया वन को। और got defeated in successive battle. उसके बाद जो सक्सेसिव बैटल हुआ इसमें ताजुद्दीन फिरोज शाह को डिफीट झेलनी पड़ी, ठीक है पीपल। चलिए चलते हैं आगे, ठीक है। उसके बाद देखिए ताजुद्दीन फिरोज शाह के बाद, ताजुद्दीन फिरोज शाह के बाद कौन से किंग आए? अहमद शाह वली। अहमद शाह वली किंग बने, ठीक है। अहमद शाह वली देखिए कब से कब तक रूल कर रहे थे? 1422 से 1435 एडी तक रूल कर रहे थे, ठीक है। अहमद शाह वली, अहमद शाह वली ने क्या करा? सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, कैपिटल को गुलबर्ग से बिदर किसने शिफ्ट करा है, ठीक है। तो अहमद शाह वली ने शिफ्ट करा है, ठीक है। जो BAHMANI KINGDOM का कैपिटल था गुलबर्ग था पहले, ठीक है। गुलबर्ग, गुलबर्ग से शिफ्ट कर दिया कहाँ पे? बिदर में। वो किस, कौन से किंग ने करा है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, अहमद शाह वली ने करा था, ठीक है पीपल। चलिए चलते हैं आगे। ये जो BAHMANI KINGDOM एम्पायर था, ठीक है, बहमनी एम्पायर क्या हो गया? Breakup of Bahmani empire. Bahmani empire इतने अभी क्या हो गया? ब्रेक हो गया, ठीक है। बहमनी एम्पायर क्या हो गया? ब्रेक हो गया, डिफरेंट डिफरेंट छोटे छोटे किंगडम में बट गया, ठीक है, ये पूरा एम्पायर, ठीक है। तो कौन कौन सी किंगडम में बटे हैं, ठीक है, कौन सी देखिए किंगडम? बेरार, ठीक है, उसके बाद बीजापुर, उसके बाद अहमदनगर, उसके बाद गोलकोंडा, उसके बाद बिदर। ये जो पांच किंगडम में बट गई, ठीक है, ये जो बहमनी एम्पायर है, ठीक है। तो आपको याद भी, यार भी याद रखना पड़ेगा, ठीक है। बेरार, अम, कब बनी, ठीक है, 1448 एडी में बनी, ठीक है। और इनका जो फाउंडर कौन है? अहम, इमाद शाही, इमाद शाही इसका फाउंडर थे, ठीक है। उसके बाद बीजापुर जो, अ, किंगडम है वो कब बने? 1489 एडी में बने, ठीक है। और इसका फाउंडर कौन थे? आदिल शाह फाउंडर थे इसका, ठीक है। उसके बाद अहमदनगर, अहमदनगर, उम, कब बना, ठीक है, 1490 एडी में बना, ठीक है। और इसका फाउंडर कौन थे? निज़ाम शाही इसका फाउंडर थे, ठीक है। फिर गोलकोंडा, गोलकोंडा कब बनी? ठीक है, 1518 में गोलकोंडा बनी, ठीक है। और गोलकोंडा का फाउंडर कौन, कौन थे? कुतुब शाही फाउंडर थे, ठीक है। फिर बिदर, बिदर कब बनी? 1526 टू 1527 एडी तक, एडी में बनी, ठीक है। और इसका फाउंडर कौन थे? बारिद शाही इसका फाउंडर थे, ठीक है। तो हमारी जो बहमनी एम्पायर थे वो डिफरेंट डिफरेंट छोटे छोटे किंगडम में बढ़ गई थी, ठीक है। तो ये छोटे पांच जो किंगडम में बढ़ गई, इनका यार याद रखना है आपको, ठीक है। और कौन इसका फाउंडर थे, ठीक है, ये याद रखना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले बेरार थी, बेरार कौन सी ईयर में बनी? 1484 में बनी और इसका फाउंडर कौन थे? इमाद शाही, ठीक है। उसके बाद बीजापुर बनी 1489 एडी में, इसका फाउंडर कौन थे? आदिल शाह। फिर अहमदनगर बनी 1490 एडी में, इसका फाउंडर कौन थे? निज़ाम शाही, ठीक है। फिर गोलकोंडा बनी 1518 एडी में, इसका फाउंडर कौन, कौन थे? कुतुब शाही। फिर बिदर बनी 1526 टू 1527 एडी में, इसका फाउंडर कौन थे? बारिद शाही, ठीक है बिल्कुल। चलिए चलते हैं आगे। मोहम्मद कुली कुतुब शाह, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने फाउंड करी कौन सी किंग, किंगडम को फाउंड करे थे इनने, ठीक है। गोलकोंडा का जो किंगडम था इसको फाउंड करे थे किसने? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने फाउंड करे थे, ठीक है बिल्कुल। और इसने क्या करे थे? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने क्या करे थे? बिल्ड करे थे। किस चीज़ को बिल्ड करे थे? गोलकोंडा फोर्ट को बिल्ड करे थे, ठीक है बिल्कुल। उसके बाद क्या बिल्ड करे थे? चार मीनार, जो हैदराबाद में चार मीनार है इसको बिल्ड किसने करे थे? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने बिल्ड करे थे, ठीक है। फिर greatest ruler of Quli Qutb Shahi dynasty, Quli Qutb Shahi dynasty का ग्रेटेस्ट रूलर थे ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह, क्या थे? फाउंडर थे, ठीक है, ग्रेटेस्ट रूलर थे, ठीक है। कुली कुतुब, कुली, कुली कुतुब शाही, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ग्रेटेस्ट रूलर थे कौन सी डायनेस्टी का? कुतुब शाही डायनेस्टी का ग्रेटेस्ट रूलर थे, ठीक है। और फाउंडेड करे थे क्या? हैदराबाद सिटी को भी फाउंडेड किसने करे थे? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद सिटी को भी फाउंड करे थे, ठीक है बिल्कुल। चलिए चलते हैं आगे। इब्राहिम आदिल शाह, इब्राहिम आदिल शाह ने देखिए कौन सी किंगडम को फाउंड करे थे? बीजापुर। बीजापुर का जो किंगडम थे उसको किन किसने फाउंड करे थे? इब्राहिम आदिल शाह ने फाउंड करे थे, ठीक है। और इब्राहिम आदिल शाह ने क्या करे थे? देखिए दक्षिणी, दक्षिणी करके एक लैंग्वेज थी, उसको अपना कोर्ट की लैंग्वेज बनाया, ठीक है। दक्षिणी एज कोर्ट लैंग्वेज, ठीक है। एक दक्षिणी करके एक लैंग्वेज थी, उसको अपना कोर्ट लैंग्वेज किसने बनाया? इब्राहिम आदिल शाह ने बनाया, ठीक है। उसके बाद इब्राहिम आदिल शाह कौन सी किंगडम का फाउंडेशन रखे थे इसने? बीजापुर किंगडम का फाउंडेशन रखे थे, ठीक है। उसके बाद गोल गुम्बद जो है इसको किसने बनाए थे? इब्राहिम आदिल शाह ने बनाए थे गोल गुम्बद को, ठीक है। और ये गोल गुम्बद कहाँ पे है? करंट हमारे कर्नाटका स्टेट में है, ठीक है पीपल। और गोल गुम्बद को क्या कहा जाता है? वर्ल्ड सेकेंड लार्जेस्ट गुम्बद कहा जाता है गोल गुम्बद को, ठीक है। और ये फेमस क्यों है? Famous for whispering gallery. Whispering gallery मतलब क्या होता है, उसमें अगर आप कुछ बोलते हो, ठीक है, उसको वो वहाँ पे क्या करता है, वो इको करता है, ठीक है, इसीलिए उसको विस्परिंग गैलरी भी कहा जाता है, ठीक है, गोल गुम्बद को। और गोल गुम्बद कहाँ पे है? कर्नाटका स्टेट में करंट, ठीक है। और ये वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट गुम्बद है, ठीक है पीपल। तो देखिए ये पूरा हमारी BAHMANI KINGDOM, BAHMANI KINGDOM थी, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लेते देखिए बिल्कुल जल्दी जल्दी। तो देखिए सबसे पहले BAHMANI KINGDOM, BAHMANI KINGDOM किन का फ्यूडिटरीज थे? दिल्ली सुल्तान का फ्यूडिटरीज थे। मोहम्मद बिन तुगलक, तुगलक जब रूल कर रहे थे तो BAHMANI KINGDOM क्या करे, अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिए थे, ठीक है। और BAHMANI KINGDOM का फाउंडर कौन, कौन थे? अलाउद्दीन हुसैन शाह, अलाउद्दीन, अलाउद्दीन हुसैन बहमन शाह फाउंडर थे किन, किनका? BAHMANI KINGDOM का, ठीक है बिल्कुल। और इनको और क्या कहा जाता था? हसन गंगू कहा जाता था, ठीक है। ओरिजिनल नाम इनका, इनका क्या थी? ज़फ़र खान थी, ठीक है। इनने क्या करा था? फाउंड करा था हमारी BAHMANI KINGDOM को, ठीक है। और गुलबर्ग उनके टाइम कैपिटल क्या था? BAHMANI KINGDOM का गुलबर्ग कैपिटल था, ठीक है। ये फर्स्ट कैपिटल था। उसके बाद इसने काकतीयस को, वारंगल का जो काकतीयस थे इनको डिफीट करा था, ठीक है। फिर सेकंड किंग कौन आया? ताजुद्दीन फिरोज शाह। ताजुद्दीन फिरोज शाह ने डिफीट करे किसको? देवराया वन को डिफीट करे, ठीक है। और फिर खुद भी डिफीट हो गए। उसके बाद अहमद शाह वली, अहमद शाह वली एक इम्पोर्टेंट क्या, क्या चीज़ इसने करा, कैपिटल को शिफ्ट करा, ठीक है। BAHMANI KINGDOM का कैपिटल को शिफ्ट करा कहाँ से? गुलबर्ग से विदर्भ में शिफ्ट करा, ठीक है। फिर ये जो हमारी बहमनी एम्पायर है ये ब्रेक हो जाता है पांच किंगडम ने, किंगडम में, ठीक है। तो फिर सबसे पहले किंगडम कौन सी बनी? बेरार, ठीक है। फिर बीजापुर, फिर अहमदनगर, गोलकोंडा, फिर बिदर। बेरार किंगडम का फाउंडर कौन थे? इमाद शाही, ठीक है। फिर बीजापुर किंगडम का फाउंडर कौन थे? आदिल शाही। अहमदनगर का फाउंडर कौन थे? निज़ाम शाही। फिर गोलकोंडा का फाउंडर कौन थे? कुतुब शाही। फिर बिदर का फाउंडर कौन थे? बारिद शाही, ठीक है बिल्कुल। उसके बाद देखिए ये जो हमारी मोहम्मद कुली कुतुब शाह है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने कौन सी किंगडम का फाउंडेशन करे? गोलकोंडा किंग, किंगडम का फाउंडेशन करे थे, ठीक है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। और गुल, गोलकोंडा फोर्ट को इनने बिल्ड करा, ठीक है। फिर चार मीनार जो हमारे हैदराबाद में, हैदराबाद में इसको भी फाउंड करा किसने? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने, ठीक है। फिर greatest ruler of Qutb Shahi dynasty थे ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह, ठीक है। फिर हैदराबाद सिटी को भी इसने फाउंड करा मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने, ठीक है। फिर इब्राहिम आदिल शाह, इब्राहिम आदिल शाह ने कौन सी किंगडम का फाउंडेशन रखे थे? आ, हमारी बीजापुर किंगडम का फाउंडेशन रखे थे, ठीक है, इब्राहिम आदिल शाह ने, ठीक है। फिर इसने दक्कनी लैंग्वेज को अपना कोर्ट लैंग्वेज बनाया। फिर गोल गुम्बद को बनाया। गोल गुम्बद कौन सी स्टेट में? कर्नाटका में। वर्ल्ड सेकेंड लार्जेस्ट गुम्बद है ये, ठीक है। इसको विस्पर विस्परिंग गैलरी भी कहा जाता है। क्यों क्यों विस्परिंग गैलरी कहा जाता है? वहाँ पे आप कुछ बोलोगे तो आवाज़ करती है, इको करती है, ठीक है। This is all about this lecture, ठीक है पीपुल। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या कवर करेंगे? भक्ति एंड सूफी मूवमेंट को कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम मुगल डायनेस्टी को कवर करेंगे, ठीक है। फिर ऐसे धीरे धीरे करके हमारी MEDIEVAL HISTORY भी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो इस लेक्चर के थ्रू आपको कुछ हेल्प मिलता है, ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you, जय हिंद।